आगर आपने बी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आप सची और अच्छी खबरे सबसे पहले देख सके हैं एढ़ाबाद में वाक्याप भारत बायोटिक कंपणी ने किया हिंदुस्तान में कोरोण वैक्सीन बनाने का अलान कहा जोलाई से इंसानों पर शुरू होगा इस वैक्सीन का ट्रायल पहले और दूसरे दोर के लिए DCGI ने दी मन्जूरी भारत बायोटी कमपनी का कोरोना वैक्सीन बनाये जाने के एलान पर देखिये हमारी मुकमल रिपोर्ट दुनिया बर में कोरोना वायरस सा कहर जारी है पूरी दुनिया में इस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद एक करोर के करीब पहुँच गई है और हिंदोस्तान में इस चमुतासे होने वालों की तादाद 5,66,000 के करीब पहुँच चुकी है जो फिक्र अंगेज बात है लेकिन अब एक इंदिहाई इत्मिनान बक्ष खबर साबने आई है और वो ये है के कोरोने के रोख ठाम करने वाली वैक्सीन हिंदोस्तान में तयार कर ली गई है जोस्तान में इंकलाब ने एक खबर शायर की है जिसकी सुखी है हिंदोस्तान में तयार कर ली गई कोरोने कामियाब वैक्सीन कोरोना वायरस के तेरी से बढ़ते दायरे में ये खबर इंतिहाई इत्मिनान बक्ष है कि हिंदोस्तान में कोरोना पर कदगन लगाने वाली वैक्सीन तयार कर ली गई है और अब इसका इंसानी ट्रायल भी शुरू हो रहा है इस वक्त मुल्क में कोरोना मरीदों की तादाद 5,66,000 से मुतजावस कर गई है और हर रोज 18 से 20,000 नए मामले सामने आ रहे हैं जो डराने वाली तादाद है लेकिन इस खबर से अवाम को रहत पहुंची है वाज़ रहे के दुनिया में तक्रीबन 13 कमपनियों और इदारों में वैक्टीन पर तहकीक का काम जारी है और पोर्ट यूनिवर्स्टी से लेकर कई दिगर यूनिवर्स्टियों में वैक्टीन की तहकीक आखरी मरहले में है आलमी इदारा बराय सेहत डव्यू एच ओ ने इसकी तस्दीख की है अब जबकि कोरोना की वैक्टीन हिंदुस्तान की मशूरों मुम्ताज वैक्टीन बनाने वाली कमपनी भारत बायोटीक ने भी तयार कर ली है तो ये इंतिहाई इत्मिनान की बात है भारत बायोटीक कमपनी ने इस वैक्टीन का नाम को वैक्टीन दिया है कमपनी का कहना है कि जोलाई सेही इस वैक्टीन का इंसानों पर ट्रायल भी शुरू हो जाएगा जिसके पहले और दूसरे दोर के लिए ड्रग कंट्रोलर जनरल आफ इंडिया बी सी जी आई ने मंदूरी भी दे दी है हैज़ाबाद में वाकर भारत बायोटीक कमपनी ने बताये कि आई सी एम आर और नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ वायरोलोजी एन आई वी के साथ मिलकर उसने कोविड नाइंटीन के लिए हिंदुस्तान की पहली वैक्सिन को काम्याबी के साथ तयाज किया है वादे रहे कि इस से पहले मूंबई और हैज़ाबाद की दो दवा कमपनियों ने कोरोना की दवा बनाने का दवास किया है हाला कि हुकुमत की तरफ से इन दावाओं पर कोई रद्य अमल नहीं आया ताहम जब बाबा रामदेव ने कोरोने की वाबा बनाने का एलान किया और उसकी तश्हीर शुरू कर दी तो हुकुमत ने इस पर पाबंदी आइप कर दी और उसको रद्य की तोकरी में डाल दिया लेकिन भारत बायोतिक कमपनी मुल्की मुम्ताज वैक्सिन बनाने वाली कमपनी है और इसका दावा जूटा नहीं होगा ऐसी लोगों को उमीद है अलावाजी मुल्क में तेजी से कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं गुदिष्टा 24 घंटे में 18,522 नए मामले सामने आए हैं जबके 13,99 लोग सेहत मन भी हुए हैं अब सेहत मन होने वालों की तादार कम हो रही है और मरीजों की तादार बढ़ रही है जिससे फिक्र बढ़ गई है भुदिष्टा 24 घंटे में 418 लोगों की कोरोना से मौद भी वाक्य हुई है मुल्क में कोरोना मरीजों की तमजमूई तादार 5,66,840 हो चुकी है इसकी वज़े से अब तक 16,893 लोग भी हलाग हुए हैं इस वक्त फुल एक्टिव मरीज 2,15,125 हो गए हैं जबके अब तक कोरोना से 3,34,822 लोग सेहत मन भी हुए हैं तो ये थी नाजरीन रोज़दामा इंकलाब में शाया खबर जिससे जाहिर हो जाए कि हिज़ाबाद में वागए भारत बायोटिक कमपनी ने दावा जिया है हिंडुस्तान में बढ़ते हुए कोरोना मुतास्रीन की तादत को कम करने में मदद करेगी हम उमीद करें हुकमत जल अजल इस वैक्टिन पर मंदूरी देगी और इसका बाकाइदा एलान करेगी जिससे अवाम में पाई जाने मारी देह्चत कम होगी और कोरोना का पीडिये शुक्रिया खुदा अफिर